इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने Voter ID Card से जुड़े हुए मैटर के लिए एक नई पोर्टल लॉन्च कर दी है। तो इस पोर्टल पे आप कुछ काम जैसे कि नए Voter ID Card के लिए अप्लाई करना, या फिर आपके पास पहले से Voter ID Card है उसमें आप कुछ करेक्शन कराना चाहते हैं कोई डाटा, तो आप इस वेबसाइट से कर सकते हैं। या फिर आपके पास Voter ID Card मिस हो गया है या फिर कहीं गुम हो गया है तो आप उसको कॉपी डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस पोर्टल से कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको step-by-step process बताऊंगा कि यदि आपको एक नए Voter ID Card के लिए अप्लाई करना है तो आप कैसे करेंगे। Voter ID Card को अप्लाई करने से पहले आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स रेडी रखना है। तो सबसे पहले आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपना, जिसकी साइज़ दो एम बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, उसे रख लेना है। इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ का एक प्रूफ अटैच करना पड़ेगा, जैसे आप बर्थ सर्टिफिकेट लगा सकते हैं या फिर आपका क्लास टेंथ या ट्वेल्थ का मार्क्स सर्टिफिकेट जो इशू होता है वो लगा सकते हैं। पासपोर्ट हो, aadharcard हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, आप किसी इसमें से कोई भी डॉक्यूमेंट्स आप अटैच कर सकते हैं। इसके बाद आपको एक प्रूफ ऑफ एड्रेस भी देना होता है, तो वहाँ aadharcard, पासपोर्ट या फिर आपका पासबुक जो कि बैंक का हो या पोस्ट ऑफिस का हो, उसका करंट पासबुक आपको चाहिए जिसमें एड्रेस वगैरह मेंशन हो। इसके बाद वाटर और इलेक्ट्रिसिटी बिल वही चलेगा। तो इसमें से कोई भी डॉक्यूमेंट्स यदि आपके पास है तो आप इसको रेडी करके रख लें। और डेट ऑफ बर्थ के लिए जो प्रूफ आप अटैच कर रहे हैं या फिर एड्रेस प्रूफ जो अटैच कर रहे हैं उसकी साइज़ दो एम बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो Voter ID Card को अप्लाई करने के लिए आपको जो है voter dot E C I dot G O V dot in की वेबसाइट पर आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है, यहाँ से आप नए Voter ID Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो यहाँ पे आपको दिख रहा है ऑप्शन, यहाँ से आप Voter ID Card में पहले से कोई डाटा यदि आप करेक्ट कराना चाहते हैं या फिर उसमें कोई रेजिडेंस का प्रूफ वगैरह चेंज कराना चाहते हैं या फिर कोई और करेक्शन कराना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद आपके पास यदि Voter ID Card नहीं है या फिर फट गया है या फिर कुछ हो गया है तो आप Voter ID Card का एक फ्रेश कॉपी यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो हम इस वीडियो में Voter ID Card को अप्लाई करने का step-by-step process सीखने जा रहे हैं। तो यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले तो यहाँ पे एक अकाउंट क्रिएट करना होता है। तो आप साइन अप पे जाएंगे और यहाँ पे आपको अपना एक मोबाइल नंबर इंटर करना है और ईमेल आईडी आप चाहें तो डाल सकते हैं, कोई ऑप्शनल है। इसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड यहाँ पे फिलअप करना है, देन आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कैप्चा कोड इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और जो भी पासवर्ड आप चाहते हैं वो पासवर्ड आप यहाँ पे इंटर करेंगे। देन अगेन आपको पासवर्ड कंफर्म करना है, देन रिक्वेस्ट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे रिक्वेस्ट ओटीपी पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा जो कि आपको इस बॉक्स में इंटर करना है। देन आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो वेरीफाई पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका ये अकाउंट जो है सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। देन आपको लॉगिन पे यहाँ पे क्लिक करना है, जो मोबाइल नंबर आपने इंटर किया था वो यहाँ पे इंटर कर देंगे, पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया था।
वो आपको इंटर करना है। देन कैप्चा कोड आपको यहाँ इंटर करना है। देन रिक्वेस्ट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी फिर से जाएगा और यहाँ पे इंटर करके वेरीफाई एंड लॉगिन पे आपको क्लिक करना है। आपकी स्क्रीन पे एक मेन डैशबोर्ड ओपन होके आ जाएगा और यहाँ पे आपको नया Voter ID Card के लिए यदि अप्लाई करना है तो आपको फॉर्म सिक्स जो है यहाँ पे फिलअप करना होगा। तो फॉर्म सिक्स पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप मेन डैशबोर्ड पे आ जाएंगे और यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना, देन आपको डिस्ट्रिक्ट अपनी सेलेक्ट करनी है और यहाँ से आपको अपना विधानसभा क्षेत्र यानी कंस्टिट्यूएंसी जिसको कि बोलते हैं उसे आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। देन आपको इस पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं कि ये इतने सारे स्टेप्स आपको कंप्लीट करने हैं। तो जैसे ही फर्स्ट स्टेप आप कंप्लीट करेंगे यहाँ पे आपको टिक मार्क करके दिखेगा। देन आपको नेक्स्ट स्टेप पे बोलेगा तो नेक्स्ट स्टेप आपको क्लिक करना है। तो यहाँ नेक्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पे नाम अपना इंटर करना है। जैसे ही आप इंग्लिश में अपना नाम लिखेंगे यहाँ पे हिंदी में अपने आप टाइप होके आ जाएगा। आपको यहाँ से सिर्फ सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आप अपना सरनेम इंटर करेंगे तो यहाँ भी आपका सरनेम भी हिंदी में ऑटोमेटिक ले लेगा। और यहाँ पे आपको अपना एक फ़ोटो जो है अपलोड करना है जिसकी साइज़ 4.5 सेंटीमीटर 3.5 सेंटीमीटर की होनी चाहिए और दो एमबी से ज़्यादा फोटोग्राफ की साइज़ नहीं होनी चाहिए। ये जो आपका फ़ोटो है ये आपके Voter ID Card पे प्रिंट होकर के आएगा। इसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, देन अगेन आपका ये स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपने रिलेटिव्स का डिटेल देना है, चाहे फादर या मदर या हस्बैंड वाइफ, किसी में से कोई भी आप सेलेक्ट करके यहाँ पे नाम इंटर करेंगे, देन सरनेम इंटर करेंगे, देन आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स देनी है। तो यहाँ पे यदि आपका कॉन्टैक्ट डिटेल है तो आप यहाँ पे सेल्फ पे क्लिक करेंगे, यदि कोई रिलेटिव का है तो आप रिलेटिव का भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर आप इंटर करेंगे, देन आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है और आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उसको आपको यहाँ इंटर करके वेरीफाई पे क्लिक करना है। इसके बाद ईमेल आईडी आप चाहें तो डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ईमेल आईडी आपको यहाँ पे इंटर करना है, देन आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट स्टेप में आपको अपने आधार की डिटेल इंटर करनी है। यदि आपके पास आधार है तो आप सिंपली यहाँ पे आधार नंबर अपना इंटर करेंगे, देन आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यदि आपके पास आधार नहीं है तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, देन आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ से अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, देन आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ अपनी इंटर करनी है। डेट ऑफ बर्थ इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट अपनी अटैच करनी है। यहाँ पे आप कोई भी इसमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट आप चूज़ कर सकते हैं। जैसे आपके पास aadharcard है तो आप aadharcard यहाँ पे इंटर करेंगे और आपको एक aadharcard की कॉपी यहाँ पे अटैच करनी है जिसकी की साइज़ दो एम बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो आपका ये डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अटैच हो जाता है। इसके बाद फिर आप नेक्स्ट स्टेप पे जाते हैं और यहाँ पे आपको अपना रेजिडेंशियल एड्रेस, फुल एड्रेस आपको यहाँ पे इंटर करना है। जैसे कि आपका हाउस, बिल्डिंग, अपार्टमेंट नंबर क्या है वो आपको यहाँ इंटर करना है। स्ट्रीट एरिया, लोकेलिटी, मोहल्ला, रोड ये आपको इंटर करना है। विलेज, टाउन इंटर करना है।
इसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस अपनी इंटर करनी है, पिन कोड इंटर करना है, तहसील, तालुका, मंडल आपको इंटर करना है और यहाँ पे आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट जो है यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है और स्टेट तो आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे ले लेता है। ये डिटेल आपको इंटर करनी है। ऊपर की सारी डिटेल्स इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अटैच करना है प्रूफ ऑफ एड्रेस के तौर पे। तो यहाँ पे आप एड्रेस प्रूफ में aadharcard, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी या गैस कनेक्शन, पासबुक या फिर पासपोर्ट वगैरह अपना है तो आप अटैच कर सकते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे aadharcard को अटैच करते हैं और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि इसकी साइज़ दो एम बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप aadharcard को अटैच कर देंगे। तो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अटैच करने के बाद आपको अगेन नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। दी डिसेबिलिटी की यदि कैटेगरी है तो उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पे इंटर करनी है, जैसे लोकोमोटिव है या विजुअल में दिक्कत है या फिर गूंगा या बहरा है, तो आपको ये डिटेल्स वगैरह आपको यहाँ पे, और इसके बाद यदि इसमें से कोई भी चीज़ आप सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे एक सर्टिफिकेट उसका अटैच करना पड़ेगा, मेडिकल सर्टिफिकेट। और यहाँ पे जैसे आप इसको सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ परसेंटेज भी बताना पड़ेगा कि कितना परसेंट गूंगा या बहरा है। ये डॉक्टर मेडिकल सर्टिफिकेट जो इशू करता है उसमें वो डिक्लेयर करता है, या फिर आंखों से दिखाई नहीं दे रहा तो उसका भी परसेंटेज वगैरह यहाँ पे आता है। यदि ये आपके यहाँ को-, कोई भी इसमें डिटेल यदि आपका नहीं है तो आप इसको छोड़ देंगे। देन आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके फैमिली मेम्बर में यदि किसी का Voter ID Card बना हुआ है तो आप यहाँ पे उनका नाम इंटर करेंगे। यहाँ से आपको रिलेशनशिप सेलेक्ट करना है, जिससे फादर है, मदर है, वाइफ है या लीगल कोई गार्जियन है जिसका भी बना हुआ है, फिर उनको, उनका आपको यहाँ पे एपिक नंबर इंटर करना है, यानी voter ID card number enter करना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एक डिक्लेरेशन देना है कि जो कुछ भी इंफॉर्मेशन आपने ऊपर में दी है वो इन्फॉर्मेशन आपके नज़र में सही है। तो यहाँ पे आपको अपना विलेज टाउन अगेन इंटर करना है, स्टेट सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। जो एड्रेस आपने ऊपर मेंशन किया है उस एड्रेस पे आप कब से रह रहे हैं, यहाँ पे आपको डेट और ईयर यहाँ पे सेलेक्ट, तो यहाँ पे आपको मंथ और ईयर सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पे आपको अगेन अपना प्लेस सेलेक्ट करना है। इसके बाद फिर डेट ऑटोमेटिक आ जाएगा। देन आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पे कैप्चा कोड इंटर करना है। देन आपको प्रीव्यू एंड सबमिट पे आपको क्लिक करना है। जो भी एप्लीकेशन आपने फॉर्म नंबर सिक्स में फिलअप किया है, जो डिटेल्स, ये आपका यहाँ पे डिटेल्स पूरी आ जाती है। एक बार आपको इस फॉर्म को एक बार वेरीफाई कर लेना है। यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे चेक कर लेनी है। यदि इसमें कोई आपको, आ, दिक्कत है, यदि इस फॉर्म में आपको लगता है कि कोई दिक्कत यदि आपसे होगी तो आप यहाँ पे कीप एडिटिंग पे आप जा कर के उसको एडिट भी कर सकते हैं। यदि सब कुछ ठीक ठाक है तो फिर आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पे पूछ रहा है कि do you want to, are you sure want to submit this form, यहाँ पे आपको यस पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर आपको जनरेट होकर के मिल जाता है। ये रेफरेंस नंबर आपको फ्यूचर में अपने एप्लीकेशन को ट्रैक करने के लिए आपको यूज़ आप कर सकते हैं, तो इसको आप नोट करके रख लीजिए। देन आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। आपको अपना एप्लीकेशन स्टेटस यदि चेक करना है तो आप इस वाले ऑप्शन पे आएंगे, ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, इस पे आपको क्लिक करना है।
और यहाँ पे आपको अपना रेफरेंस नंबर जो जनरेट हुआ था एप्लीकेशन सबमिट करते समय, वो रेफरेंस नंबर आपको यहाँ इंटर करना है। यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और इसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। तो आपके एप्लीकेशन का जो भी स्टेटस रहेगा वो आपको यहाँ पे बता देगा। तो यदि आपका Voter ID Card बन जाएगा तो आपके एड्रेस पे जो है सेंड कर दिया जाएगा बाई पोस्ट। इन केस यदि आपको नहीं आता है तो आप यहाँ से स्टेटस चेक करके, ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस चेक करके आप अपने Voter ID Card को यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। ठीक है, तो आप डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे एपिक नंबर आपको इंटर करना पड़ेगा। तो जब आप एप्लीकेशन स्टेटस को आप चेक करते रहेंगे तो आपको वहाँ पे यदि Voter ID Card आपका बन जाएगा तो आपको एपिक नंबर अलॉट हो जाएगा। तो वो एपिक नंबर आप यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। इसके बाद सेलेक्ट पे आपको क्लिक करना है, देन सर्च पे आपको क्लिक करना है। तो आपका Voter ID Card जनरेट हो गया होगा। तो आप यहाँ से उसको प्रिंट आउट करके उसको आप अपने पास रख सकते हैं। और यहाँ पे आप चाहें तो रेफरेंस नंबर से भी अपने Voter ID Card को यहाँ पे ट्रैक करके और उसके बाद आप उसको डाउनलोड करके उसका प्रिंट करके आप रख सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप Voter ID Card को online apply कर सकते हैं और आप जो है घर बैठे अपना जो Voter ID Card में करेक्शन वगैरह वो भी कर सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much for watching this video.